को मेरा नमस्कार। आज का दिन शुभ हो। आज का दिन हम सब लोगों की जिंदगी का सबसे खूबसूरत दिन हो। आज परमपिता परमेश्वर हम पर कृपा बनाए रखे और हमारे जो भी मनोकामनाएं उनको पूरा करे। तो अभी स्लाइड के माध्यम से कुछ बातें करते हैं। तो आई ना
हाँ शेयर हो गई सर। यस सर। हाँ फुल दिख गई।
बोल देखिए
यस सर।
बढ़िया। मैं इंद्रपाल सिंह आ, आप सभी का तहे दिल से वेलकम करता हूं।
अच्छा।
वेलकम मैं ऑल ऑफ यू का, सभी का वेलकम.
रिपोर्ट तो वहाँ है ना तो आपका मोबाइल पे ना जूम मतलब करप्ट कर गया है।
एक बार जोरदार तालियां आप लोगों के वेलकम के लिए।
आज दिन में कभी मिलिएगा ना एक बार आपको ठीक करता हूँ।
ये आवाज आ रही है Nihal ji कहीं
म्यूट कर लीजिए।
मैं मैं म्यूट ऑल कर रहा हूँ सर, एक मिनट।
से?
को होस्ट अपने आप को अनम्यूट कर लें। अब नहीं आएगी सर आपकी आवाज़। आप अपने आप को अनम्यूट करें सर, आप भी म्यूट हो गए होंगे ना, म्यूट ऑल किया था मैंने। आवाज, आपकी आवाज़ नहीं आ रही। मेरी आवाज़ आ रही? थम्स अप करना।
आ रही आ रही सर, आपकी आवाज आ रही है।
आपकी आवाज़ तो आ रही है।
सर आप अनम्यूट करो, अनम्यूट करिए सर आप ना।
आप कह रहे हैं महागुरु जी।
अनम्यूट, आप म्यूट हैं सर, आप म्यूट हैं।
ऊपर से आएगा सर।
थोड़ा सा ऊपर स्क्रॉल करोगे ना ऊपर, हाँ। नहीं हुआ, नहीं हुआ।
ऊपर से आएगा सर, ऊपर से।
रुको एक मिनट, मैं यहाँ से ऑप्शन,
आप आप कमांड दे दो ना महागुरु जी। अनम्यूट की।
हाँ उन्होंने कोस्ट बना कोस्ट बना रखा है, पर यहाँ से ऑप्शन मेरे पास नहीं आ रहा ना तो।
एक बार स्टॉप शेयरिंग कर लो सर।
मैं दे दिया सर, दे दिया, दे दिया मैंने दे दिया सर।
अच्छा।
महागुरु जी अनम्यूट करो।
एक बार स्टॉप शेयरिंग कर लो सर, एक बार दोबारा से कर लेना।
सर ऊपर माइक पे आता है ऊपर ना।
ऊपर ले जाओ, ऊपर ले जाओ इसको।
हाँ हाँ हाँ, अभी एक्चुअली क्या है, हैंग हो गया, वो कस्टर्ड ही नहीं आ रहा था तो
अच्छा अच्छा, वो फुल।
अच्छा ठीक,
अभी आवाज आ रही है?
हाँ जी हाँ जी, अब अब कर लो,
बहुत बढ़िया आ रही हो।
यस गुरु जी आ रही है।
फुल प्ले कर लीजिए। नहीं, प्लेस प्ले कर लीजिए, प्ले सर।
हैंग क्यों हो रहा है?
अरे सर सिंह साहब आज आए हैं तो बड़े से बड़े हैंग हो जाते हैं, तो ये तो।
<laughs>
अब अब सही है सर। अच्छा, वो
हम्म।
प्ले करो, प्ले सर।
हो गया।
यस, अब सही, अब सही है।
नहीं, बाहर ऊपर आएगी अब।
मैं सेटिंग में कर देता हूँ इनका ना, बाहर ऊपर ही आएगी प्ले। अरे कोई बात नहीं, बाहर ऊपर ही रहेगी, वो तो ऊपर ही जाती है फिर।
आई आएगी, सही आ गई,
हाँ
आ गई।
बहुत बढ़िया सर।
जी सर।
आ गए सर।
चलो बहुत बढ़िया है। और हम आगे का प्रोग्राम शुरुआत करने से पहले परमपिता परमेश्वर का आशीर्वाद लेके आगे बढ़ते हैं और इन्हीं की कृपा से सारे काम हो पा रहे हैं, है ना। और मुझे जी आगे स्लाइड हैंग क्यों हो रही है? हाँ
नहीं चल रही है सर, हो रही है, आगे नेक्स्ट आ गई।
चलो, तो हम बहुत लकी हैं कि आज हम इंडिया की number one company SafeShop company में काम कर रहे हैं, क्योंकि आज बहुत सारी कंपनियाँ मार्केट में काम कर रही हैं, बहुत सारे लोग अपने आप को नंबर वन पे बोल रहे हैं, लेकिन एक्चुअल पता कहाँ चलता है? जब हम किसी, अ, गूगल पे सर्च मारते हैं तो पता चलता है कि नंबर वन पे कौन है। सही है, एक्चुअल में कौन है वो पता चलता है, लेकिन हम प्राउड फील करते हैं कि आज हम इंडिया की नंबर वन कंपनी में काम करते हैं। तो मैं चाहूँगा कि सभी लोग इंडिया की नंबर वन कंपनी और अपनी माँ सेफ शॉप के लिए एक बार जोरदार ताली जरूर बजाएं। बहुत बढ़िया,
जय हो, जय हो बाबा जी, बहुत सौभाग्यशाली हैं कि हमें एक ग्रेट अपॉर्चुनिटी मिली। Thank you जी।
yes. और इसको इस तरीके से यहाँ तक मोतियों की तरफ पिरो के लाने वाले, इस तरीके का विजन लेके आने वाले हमारे पाँच डायरेक्टर, और मैं चाहूँगा कि इन पाँचों डायरेक्टर साहब के लिए भी एक बार जोरदार तालियाँ, है ना। और इन्हीं की वजह से, इनकी सोच की वजह से आज एक आम आदमी खास बनने की मतलब, अ, कोशिश भी कर रहा है और हजारों के हिसाब से लोग खास बने भी हैं इन्हीं की सोच की वजह से, सही है। तो इसके साथ में कंपनी बहुत अच्छी है, सारी चीजें सही है, लेकिन किसी भी कंपनी को चलाने का अगर सिस्टम मजबूत है, है ना, किसी भी कंपनी को, किसी भी संस्था को चलाने के लिए अगर वहाँ का सिस्टम मजबूत है तो समझ लो कि काम बहुत बड़ा होने वाला है। और हम बहुत लकी हैं कि हमारी कंपनी में, आ, हमारी कंपनी को चलाने के लिए हमारा जो एजुकेशन सिस्टम है जिसका नाम है सक्सेस फॉर सिस्टम, हिंदुस्तान का सबसे नंबर वन सिस्टम, महान सिस्टम, बहुत बड़ा सिस्टम। और आज की बात करेंगे, अगर नेटवर्क मार्केटिंग में अगर एक सिस्टम में अगर सबसे ज्यादा अचीवर्स निकले हैं तो उसका नाम है सक्सेस फॉर सिस्टम। आज सबसे ज्यादा डायमंड, सबसे ज्यादा लग्जरी घर, सबसे ज्यादा लग्जरी कार्स, ये जितना भी, जितने भी बड़े-बड़े अचीवमेंट जो आदमी के, आम आदमी के एक खास ड्रीम रहते हैं, जो हर आदमी सपने लेता है कि यार मेरा भी काश ऐसा हो, है ना। और उसमें सबसे ज्यादा अगर ड्रीमर अचीवर हुए हैं तो वो सक्सेस फॉर सिस्टम के तले हुए हैं। और हम बहुत लकी हैं कि हमें सक्सेस फॉर सिस्टम में काम करने का मौका मिला।
यस सर।
तो मैं चाहूँगा अपने सिस्टम के लिए एक बार जोरदार ताली जरूर बजाएँ। बहुत बढ़िया।
जू जय हो, जय हो ग्रेट मेंटर्स।
और हमारे सिस्टम में हमारे मेंटर जो हैं, सबसे पहले सक्सेसफुल सिस्टम को राइज करने वाले, है ना, महागुरु जी राजीव चतुर्वेदी जी, जिनकी सोच, जिनकी लगन की वजह से आज हम सब लोग इतने लोग अचीवर निकले, इतना शानदार सिस्टम बनाया। और उनके साथ में सेकेंडली जो बिल्कुल कंधे से कंधा मिला के और सिस्टम को बहुत मजबूत लेके आए, और महागुरु जी संजय जैन साहब। तो संजय जैन साहब का आज हम जितनी भी एजुकेशन ले रहे हैं सिस्टम की, बहुत सारी एजुकेशन तो बहुत सारी है, बहुत सारी किताबें हैं, बहुत सारी चीजें हैं, है ना, पढ़ने को, लेकिन इन्होंने पहले सब चीजों का अध्ययन किया और उसमें से कुछ चीजें अलग करके जो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट थी, हमें ये बोला कि आप तो क्रीम क्रीम खाओ बस, है ना। हमारे लिए सारी बुकों की क्रीम इकट्ठी करके एक जगह इकट्ठी करके उन्होंने हमेशा हमारे को ट्रेनिंग दी है। तो जो कि आज हम मजबूत है इतने, या हमारा सिस्टम मजबूत है, तो उसकी एक मजबूती की, की नींव है, तो वो है संजय जैन साहब। तो मैं चाहूंगा संजय जैन साहब के लिए भी एक बार जोरदार तालियां बजाएं।
जय हो जय हो महागुरु जी।
और आगे नाम निकल के आता है ओम प्रकाश जी का। और ओम प्रकाश जी एक ऐसे शख्स हुए जिन्होंने हम जैसे लोगों को इस बिजनेस में आने का मौका मिला, मौका दिया। ये अगर बात करें कि, कि इतनी सारे देश के अंदर बहुत सारी पॉपुलेशन है, बहुत सारे लोग काम कर रहे हैं, लेकिन आर्मी के लोग जो होते हैं वो दीवार के अंदर आते हैं, एक लोकेशन होती है, उससे बाहर जाने की परमिशन नहीं होती है, अपने ही रंग में रंगे रहते हैं और उनकी अलग सी दुनिया होती है, वो इन चीजों से बड़ी दूर रहते हैं। लेकिन मिस्टर ओम प्रकाश जी एक ऐसे लीडर जिन्होंने आर्मी में इस बिजनेस को लाया और आर्मी के सबसे पहले अचीवर बन के दिखाया। आर्मी की ड्यूटी करते हुए, आर्मी की ड्यूटी नॉर्मल ड्यूटी नहीं होती है, बहुत ही स्ट्रांग ड्यूटी होती है। मैं बोलता हूं कि सबसे हार्ड ड्यूटी होती है। और मतलब कई जगह हम डायलॉग मारते हैं ना कि दिन हमारा है ना, आ, दिन सरकारी रात हमारी, है ना।
दिन हमारी रात हमारी।
हम डायलॉग मार देते हैं ना कि दिन सरकारी रात हमारी, लेकिन आर्मी वाला बंदा ऐसा बोल नहीं सकता, है ना।
जी। रात हमारी।
तो यहाँ पे तो क्या है, दिन भी सरकारी और रात भी सरकारी।
रात रात।
क्या पता किस टाइम रात को बारह एक बजे उठ के आप सोए हो और उठ के आपको बोल दिया जाए उठो भाई उठो, आपको फलानी जगह जाना है, आप मना नहीं कर सकते। तो ऐसी हार्ड ड्यूटी में होते हुए भी इन्होंने सिस्टम के साथ काम किया, सिस्टम को फॉलो किया और खुद अचीवर बन के दिखाया और SafeShop में हजारों फौजियों को अपनी जिंदगी बदलने का मौका दिया। तो मैं बोलता हूं कि फौजियों को एक गाइड करने वाले थे तो वो ओम प्रकाश जी, मैं चाहूंगा इनके लिए भी जोरदार ताली।
जय हो महागुरु जय हो।
और इन्हीं के साथ में आए हमारे महागुरु जी, हमारे मेंटर, जो आज हमारे रोल मॉडल हैं, उनका नाम है नरसी ग्रेवाल जी। और नरसी ग्रेवाल जी आज हमारे रोल मॉडल हैं। आज इतने अच्छे लेवल पे होने के बावजूद भी ये अपनी परवाह ना करके, है ना, अपनी रेस्ट ना करके ये दिन रात हमारे साथ लगे रहते हैं। आपने देखा भी होगा कि आज सबसे ज्यादा, मेरे से भी ज्यादा, एक फ्रेशर बंदे से भी ज्यादा मेहनत करते हैं अपनी टीम को आगे बिल्ड करने की, और उनका नाम है वो शख्स नहीं, हमारे लिए तो एक शख्सियत है जिसका नाम है नरसी ग्रेवाल जी। तो मैं चाहूंगा महागुरु जी नरसी ग्रेवाल जी के लिए भी जोरदार ताली। इन सभी की सभी की मेहनत की वजह से एक सिस्टम बन पाया, सक्सेस सुपर सिस्टम, है ना, और इन्होंने हमारे हाथ में दिया है।
जय हो माँ जी, जय हो, जय हो।
अब इसको आगे जैसे ही इन्होंने कॉपी काम किया, ऐसे आगे कॉपी करके हम आगे बढ़ सकते हैं। और हमें इसके ऊपर काम करना जरूरी है, क्योंकि अगर मेंटर ने इतना अच्छा काम करके दिया तो हमें भी करना है। और मैं बहुत लकी हूं कि आज मैं अगर इस बिजनेस में हूं तो मेरे मेंटर हैं महागुरु जी पी आर चौधरी जी। आज मैं जो भी कुछ हूं, मैं जो आपके सामने बोल पा रहा हूं, मैं आपके सामने बैठा हूं, मैं आज सिस्टम में हूं, मैं आज सिस्टम में इतनी बड़ी सक्सेस सक्सेस ली है, तो इसमें एक ही आदमी का सबसे बड़ा हाथ है, उसका नाम है महागुरु जी पी आर चौधरी। और महागुरु जी पी आर चौधरी जी जब से मेरी जिंदगी में आए, रियली में बहुत बड़ा बदलाव आया, बहुत मजा आया। और आज भी इन्हीं के मतलब मार्गदर्शन पे हम काम कर रहे हैं, और इनका आशीर्वाद, इनका हाथ जब से मेरे कंधे पे आया, रियली में जिंदगी बदल गई। आपने कई बार देखा होगा कि मेरी जिंदगी में पहले भी मैं कई बार चीजें आप दिखा चुका हूं, मेरी पहले लाइफ क्या थी और आज लाइफ क्या है। आज जो मैं आपको इस वीडियो में दिख रहा हूँ, पिक्चर में दिख रहा हूँ, ऐसा मैं था नहीं, सही है। ये मेरी कब की फोटो है? जब मेरी एज करीब फोर्टी नाइन हो चुकी, फोर्टी नाइन एज की फोटो है। और जब लोग जवान होते हैं तो अक्सर लोग जवान होते हैं बीस से पच्चीस साल के अंदर उनका एकदम चेहरे से जो चमक निकलती है वो उस टाइम निकलती है, है ना। उस टाइम हमारे पास थी नहीं, उस टाइम हम ऐसे लगते थे जैसे पचास के हो गए हैं, सही है। लेकिन अब इनका हाथ और सिस्टम का हाथ कंधे पे आने के बाद आज हमारे चेहरे पे, है ना, और आज हमारे दिल में ये सारी खुशियां आई। और इसके साथ में इन्हीं की वजह से हमें आशीर्वाद मिला महागुरु जी नरसिंह अग्रवाल जी का। मिस्टर पी आर चौधरी जी की वजह से ही हमें नरसिंह अग्रवाल जी का आशीर्वाद मिला और इनका साथ जब से मिला है तब से हमारी जिंदगी में बहुत बड़ा बदलाव आया। और आगे बात करते हैं कि इन्होंने एक बात बोली, जब मैं नया नया इस बिजनेस में आया था तो ये एक मीटिंग में गया और महागुरु जी नरसिंह अग्रवाल जी ने एक बात बोली थी कि क्या आप सफल होना चाहते हैं, क्या आप फाइनेंशियल फ्रीडम चाहते हैं? तो ऐसे हर आदमी हाथ उठा रहा था, हर आदमी हाथ उठा रहा था जब ये पूछते थे कोई बात। तो इन्होंने बोला एक मंत्र दे दूं तो कैसा रहेगा?
है ना? आज मंत्र मिल जाए आपको तो कैसा रहेगा,
बढ़िया सर बढ़िया बढ़िया।
है ना?
शानदार, मजा आ जाएगा सर, मजा आ जाएगा।
हर आदमी चाहता है मंत्र दे दो, सफल होने का मंत्र दे दो, फलानी चीज का मंत्र दे दो, है ना, गुर दे दो। तो इन्होंने एक बात पूछी कि कितने लोग ऐसे हैं जो फाइनेंशियल फ्रीडम चाहते हैं, तो हम सब लोगों ने हाथ उठाया। इन्होंने बोला कितने लोग ऐसे हैं जो टाइम फ्रीडम चाहते हैं, तो हमने सबने हाथ उठाया। कितने लोग ऐसे हैं जो हमेशा चाहते हैं कि उनका मान सम्मान हो, उनको देश में लोग जाने, उनकी पहचान हो, कितने लोग चाहते हैं, तो हम सब लोगों ने हाथ उठाया। आज भी उठा रहे होंगे सब लोग, सही है ना? ये सारी चीजें सबको चाहिए कि नहीं चाहिए?
यस सर यस।
और जब हम कोई काम करते हैं तो हमें मंत्र चाहिए कि मंत्र दो सर इस काम को करने के लिए। तो महागुरु जी ने बोला कि एक मंत्र है, उसका नाम है टारगेट। और टारगेट एक ऐसी चीज है जिसको बोलते हैं सब रोगों की एक दवाई, टारगेट जीतो मेरे भाई।
अरे भाई।
कंपनी हमारी, हमारी, हमारी सफलता को छोटे-छोटे हिस्सों में बांट के हमें देती है और एक ऐसा मोटिवेशन देती है ताकि हम अगर उस टारगेट को पूरा कर लेते हैं तो हमें बहुत बड़ा फायदा होने वाला होता है। सही है? तो ये मंत्र है, सफलता का मंत्र है कि आप इस टारगेट को अचीव करें। और आज तक रिकॉर्ड है, जिस भी लीडर ने इस मंत्र को फॉलो किया है, इस मंत्र को फॉलो किया है, उसकी सक्सेस मतलब पता भी नहीं चला कि ऐसा लगता है कि जैसे रात को सपना तो नहीं ले रहे कहीं कि क्या वाकई आज हमारी लाइफ ऐसी है। लेकिन हुई किसकी है? जिसने इस मंत्र को जपा है, जिसने इस मंत्र को अपने अपनी जिंदगी में उतारा है, मतलब टारगेट अचीव किया है। आज आपने पैनल पे बहुत सारे लोगों को सुना होगा, सुबह सुबह महागुरु जी नरसिंह अग्रवाल जी के पैनल पे बहुत सारे लीडर आते हैं, तो सबका कहना क्या होता है कि मैंने टारगेट जीते, मैंने टारगेट जीते, है ना। और महागुरु जी नरसिंह अग्रवाल जी का तो कहना यह भी है कि अगर कोई लीडर बहुत जल्दी सक्सेस चाहता हो, बहुत तेजी से आगे बढ़ना चाहता हो, और अगर वो कंटिन्यू सिस्टम में जो टारगेट दिए जाते हैं, अगर टॉप सेवन टारगेट, सिर्फ सात टारगेट, अगर वो कंटिन्यू विदाउट गैप किए हुए सात टारगेट जीत जाता है, तो सातवें टारगेट में उसको डायमंडशिप उसके गले में होती है, वो ताज उसके सर पे होता है, और वो डायमंड का जो पट्टा है, वो ब्लैक कलर का सुनहरी चमकता हुआ पट्टा, वो उसके गले में होता है, सिर्फ ता-, सात टारगेट जीत लेने से। सही है? मतलब बोला जाता है कि सक्सेस का, अ, एक, क्या बोलेंगे, शॉर्टकट तरीका है, सक्सेस होने का शॉर्टकट तरीका है। और सात टारगेट जीतने में कितना टाइम लग जाएगा? अभी कंपनी पहले तीन महीने में देती थी, अभी चार महीने में देती है, चार महीने का टारगेट देती है। तो चार महीने क्या हो, अ, करीब सवा दो साल,
तीन। हाँ बिल्कुल सर।
सवा दो साल, दो सवा दो साल के अंदर कोई भी आदमी यहाँ से करोड़पति अपने नाम के आगे लिखवा सकता है और यहाँ से टारगेट सात टारगेट अचीव करके डायमंड का पट्टा अपने गले में पहन सकता है। सही है? अगर किसी को डॉक्टर बनना हो तो कम से कम पांच साल लगेंगे, अगर किसी को वकील बनना हो तो कम से कम पाँच साल लगेंगे।
यस
किसी को इंजीनियर बनना है तो तीन चार साल लगेंगे।
बिल्कुल सर।
कोई भी काम ये नहीं है कि अच्छा उसके बाद भी अगर डॉक्टर बन भी जाएगा तो डॉक्टर बनते बनते वो उल्टा खर्चा करेगा और यहाँ से डॉक्टर यहाँ पे डायमंड बनते बनते करोड़पति बन जाएगा।
Yes sir.
है? तो जहाँ पे डॉक्टर बनना है वहाँ पे करोड़ों रुपए खर्च करना है और उसके बाद भी पता नहीं कि वो किस टाइप का डॉक्टर बनेगा। वो एक फ़ीस लगने वाला डॉक्टर बनेगा या थैला उठा के घूमने वाला डॉक्टर बनेगा। लेकिन यहाँ पे अगर कोई आदमी दो साल ढाई साल काम करके डायमंड बन गया तो मैं बोलता हूँ कि आने वाली जनरेशन की ज़िंदगी बदल देगा, खानदान का इतिहास ही लिख देगा, क्योंकि दो ढाई साल में जो डायमंड बनेगा वो बहुत बड़े फास्ट अचीवर निकलेगा। तो इसलिए टारगेट जीतना बहुत ज़रूरी है। तो टारगेट जीतने के दस बड़े फ़ायदे लिखे हैं, आप इनको ध्यान से देखना कि अगर आप इन चीज़ों पे ध्यान देंगे टारगेट जीतने से क्या क्या फ़ायदे होने वाले हैं। सही है? सबसे पहला फ़ायदा है कि पैसा ज़्यादा आता है। हम इस बिज़नेस में सबसे पहले किस काम के लिए आए? पैसा कमाने के लिए। सही है? पैसा कमाएँगे तभी तो सारे काम होंगे। सबसे पहला हमारा काम है पैसा कमाना। तो इस बिज़नेस में अगर हम टारगेट अचीव करते हैं तो टारगेट अचीव करने से सबसे ज़्यादा पैसा आता है। कितने लोग पैसा कमाना चाहते हैं? सारे लोग चाह रहे हैं ना?
यस
तो सारे लोग
Yes.
यस
पैसा कमाना चाहते हैं तो टारगेट अचीव करो, आपको पैसा ज़्यादा आएगा, है ना? दूसरा फ़ायदा है अचीवमेंट बढ़ जाएँगे। अचीवमेंट बढ़ जाते हैं, मतलब एक आदमी है जिसने तीन चार महीने में काम किया और उसने टारगेट अचीव नहीं किया, टारगेट अचीव नहीं किया तो उसको पेयर इनकम और साथ में आपकी रैंक इनकम ही आएगी। लेकिन अगर वो थोड़ा सा कोशिश करके वो टारगेट अचीव कर लेता है तो टारगेट में उसको पहले से कहीं ज़्यादा इनकम आ जाती है। ठीक है? मान लेते हैं किसी ने यूरोप टारगेट अचीव किया और यूरोप टारगेट अचीव करते करते उसने एक लाख से ऊपर की इनकम तो वैसे कमा ली जो पेयर इनकम रैंक इनकम आई, लेकिन अगर वो यूरोप किसी वजह से नहीं भी जा पाया तो कंपनी सीधा सीधा एक लाख रुपए उसके अकाउंट में डालने वाली है। तो अचीवमेंट डबल होता है नहीं होता?
यस.
बिल्कुल सर।
ऑटोमेटिकली अचीवमेंट बढ़ जाते हैं। सही है? और तीसरी बात, बहुत बड़ी बात, अपलाइन की नजर में पहचान बढ़ जाती है। हम कई बार जॉब करते हैं, मैं भी जॉब करता था, वहाँ पे आपने देखा होगा कि अक्सर लोग कोशिश करते रहते हैं कि हमारे सीनियर की नजर में हमारी वैल्यू बनी रहे, हम उसकी नजर में रहें, है ना? तो वहाँ पे बहुत सारी चापलूसी करनी पड़ती है, आगे पीछे घूमना पड़ता है ताकि हम सीनियर की नजर में रहें। लेकिन यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आप अचीवमेंट लेते हैं तो आपका, आपकी पहचान ऑटोमेटिकली आपके अपने सीनियर की नजर में आती है ना। और स्टेज पर मान सम्मान मिलता है।
आप जब भी टारगेट अचीव करके किसी भी स्टेज पे जाएँगे, आपको बिल्कुल लोगों से हटके मान सम्मान मिलेगा। आप जब भी नॉर्मली आज टारगेट अचीव किया था, आप नेक्स्ट बार आगे किसी और कंपनी और किसी स्टेज पे गए, किसी मीटिंग में गए, वहाँ भी आपको टारगेट अचीवर्स के नाम से बुला बुला के आपको मान सम्मान दिया जाता है। सही है? तो टारगेट जीतने के बहुत बड़े फ़ायदे हैं। टीम की नज़र में इज़्ज़त बढ़ जाती है। आप अचीवर्स हैं तो आपकी टीम आपका नाम ले लेती है। बोलिए, ये देखो, आशीष प्रधान ने देखो जी, ये या यूरोप टारगेट जीत दिया, ये ओम प्रकाश जी ने टारगेट जीत दिया, ये हमारे अशोक जी ने टारगेट जीत दिया। देखो अशोक जी एक ऑटो चलाया करते थे, आज देखो, आज जहाज़ में बैठ के ये थाईलैंड घूम के आए हैं, ये देखो वहाँ की फ़ोटो। आपकी टीम आपका नाम ले लेके बोलती है, सही है ना? तो जब आपकी टीम आपका नाम ले लेके लोगों को बताती है तो आपका एकदम सीना चौड़ा होता है कि यार मेरा नाम है, टीम मेरा नाम ले लेके काम कर रही है, सही है? और कंपनी की वेबसाइट पे आपका नाम आता है, कहाँ पे हज़ार लाखों लोग काम कर रहे हो जिस कंपनी में, उस कंपनी में अचीवर्स की लिस्ट बने और आपका नाम उसमें आ जाए तो कैसा रहेगा? एकदम प्राउड वाला। हम अपनी वेबसाइट खोल खोल के दिखाते हैं, बोला देख कंपनी की वेबसाइट पे नाम है, सही ना? ये बहुत बड़े अचीवमेंट्स है, ठीक है? और रिकॉग्निशन लेवल बढ़ जाता है। एक आदमी आज फ्रेशर है और अगर वो लीडर, मैं बोलता हूँ कि थाईलैंड टारगेट ये अपना यूरोप टारगेट जीत जीत जाता है तो सीधा सीधा वो गोल्ड के आसपास पहुँच जाता है, प्लेटिनम पार कर जाएगा, सही ना? तो आपका जो रिकॉग्निशन है वो बढ़ जाएगा और डायमंडशिप की पक्की नींव डल जाती है। कोई लीडर टारगेट अचीव करने लग जाता है तो डायमंड बनना पक्का है कि वो डायमंड बनेगा ही बनेगा, सही है? उसकी नींव मजबूत हो जाती है, वो हमेशा अपने अचीवमेंट दिखा दिखा के आगे अपने बिज़नेस को कर जाता है और परिवार की नजरों में वैल्यू बढ़ती है। जरूरी है कि नहीं है?
यस।
यस
नेटवर्क मार्केटिंग में टीम में इनकम कैसे आएगी? टीम बनने पे, सही है? और जहाँ पे हम कहीं जॉब में जाते हैं तो वहाँ क्या होता है, हमने कहीं जॉब पर ज्वाइन कर ली और वहाँ पे हमारी सैलरी तय कर दी जाती है कि आपको महीने का यहाँ पे चालीस हजार मिलेगा, पचास हजार मिलेगा, एक लाख मिलेगा। हमारी इनकम पहले दिन से तय कर दी जाती है। हम पूरा महीना जॉब करके आते हैं और वहाँ से पैसा मिलता है तो अपने घर वालों को देते हैं लाके, तो घर वाले बोलते हैं वेरी गुड, बहुत बढ़िया, इस महीने में काम किया, देखो सैलरी मिल गई, तो घर वाले खुश रहते हैं। लेकिन नेटवर्क मार्केटिंग में क्या है, इसको तो बीज की तरह पहले बोना पड़ता है, फिर धीरे धीरे उगता है, फिर उसको, उसको सींचना पड़ता है, इसकी देखभाल करनी पड़ती है।
यस
ये बड़ा होगा तभी तो इस पे आम लगेंगे। लेकिन हमारे घर वाले चाहते हैं पहले आम लाओ भाई, पेट वेट तुम्हारा कब बड़ा होगा हमें मतलब नहीं, हमें तो पैसे लाओ, सही है ना। उनको तो आम खाने से मतलब होता है, उनको तो पैसे चाहिए। लेकिन अगर कोई लीडर यहाँ पे ज्वाइनिंग करे और ज्वाइनिंग करके ये जो आगे तीन महीने हमारे पास में है उनमें वो बंदा यूरोप टारगेट जीत जाए, यूरोप टारगेट जीत जाए और वो लाके दे अपने घर को लाख रुपए एक, और थोड़े दिन के बाद बोले यार किसी वजह से किसी कारणवश मैं यूरोप नहीं जा पाया, एक लाख और दो लाख रुपए ला के अपने परिवार वालों के हाथ में रख दे, कैसा रहेगा?
बढ़िया।
बहुत शानदार।
घर वाले खुश होंगे कि नहीं होंगे?
यस।
है ना। और घर वाले पहले पहले तो आपको क्या बोलते थे, पागलो पागल हो गया है, सुबह से शाम तक काम पे लगा है, इधर ना खाना का ध्यान है ना अपनी पहनने का ध्यान है, दिन रात अपने काम में लगा है। तो उस टाइम तो उनको नाराज थोड़ा ऐसा लगता है कि यार ये हमारी हमारा ख्याल नहीं रख रहा। लेकिन जब टारगेट अचीव करके डेढ़ दो लाख रुपए उनके हाथ में रखोगे तो घर वाले क्या बोलेंगे, वेरी गुड, आप इसी काम को और अच्छे से करो, सही है। इसके लिए मांगू जी नरसिंह अग्रवाल जी कई बार बताते हैं, है ना, कि जब घर में आए, छुट्टी छुट्टी आए तो मैडम को बता दिया कि मैं प्राइवेट कंपनी में काम कर रहा हूँ। तो मैडम ने क्या बोला, आपको सरकारी काम करने के लिए भेजा था कि प्राइवेट काम करने के लिए भेजा? तो बोला सरकारी के लिए। तो बोला प्राइवेट के चक्कर में क्यों पड़ा है, है ना। तो घर वाले नाराज हुए, लेकिन जाते समय क्या बोला, ये दोनों पासबुक लाना, सरकारी वाली भी प्राइवेट वाली भी, है ना। तो जब प्राइवेट वाली देखी तो, तो लाखों में जा रही है, और जो सरकारी वाली थी वो कम थी। तो बोला कि अभी ऐसा है, अब इसमें और पैसे नहीं आएँगे, इसको आप छोड़ दो। तो बोला क्यों? बोला इसलिए क्योंकि हम प्राइवेट में काम नहीं करेंगे। और मैडम ने क्या बोला, नहीं आप ऐसा बुरा मत मानो, आप काम कर लिया करो। पैसा किसको बुरा लगता है दोस्त, है ना। और जब हम टारगेट अचीव करेंगे, हमारे अचीवमेंट बढ़ेंगे, हमारे परिवार वाले आपका खुद साथ देने वाले हैं, खुद आपके साथ खड़े होने वाले हैं कि आप काम करो, सही है। और खानदान में इतिहास लिखा जाता है। रियली में मैं बड़ा प्राउड फील करता हूं सिस्टम में आने के बाद। मेरे को जो अचीवमेंट मिले, उस अचीवमेंट की वजह से मैं खानदान में हर फील्ड में टॉप पे हूं। मैं अपने खानदान का हर फील्ड में टॉप पे हूं। गाड़ी लेने की बजाय बात करें तो वहां पे मैं टॉप पे रहा। अगर अचीवमेंट की बात करें तो मैं टॉप में रहा। अगर अपनी प्रॉपर्टी परचेजिंग करने में रहे तब भी मैं टॉप पे रहा। और अगर यूरोप घूम के आने की बात हो तो तब भी मैं टॉप पे रहा। मैंने जब टारगेट जीता, मैं यूरोप गया तो हमारे घर वाले, मेरे पापा मेरे रिश्तेदारों को बताते थे यूरोप घूमने गया हुआ इंदरपाल सिंह, बड़े प्राउड के साथ बोलते थे। मेरे मामा लोगों को फोन करके बता रहे थे, आज उसकी फोटोएं आई हैं देखो, सही है। तो हमारे परिवार वाले हमारे को ये जब अचीवमेंट मिलता है तो हमें खुश होते हैं, और एक खानदान का इतिहास लिखने का मौका मिला है। यार यूरोप का ठप्पा ना पासपोर्ट पे लग जाना बहुत बड़ी बात होती है। आप जाने आपके अगल बगल में कितने अच्छे छोटे लोअर लेवल के लोग भी रहते होंगे, मिडिल वर्ग के भी लोग भी रहते होंगे, जो अपने आप को अमीर समझते होंगे वो भी लोग भी रह रहे होंगे, लेकिन उनका पासपोर्ट उठा के देखना कि यूरोप का ठप्पा है क्या, मैंने सुना है कि इंडिया की जो पॉपुलेशन है उसको अगर काउंटिंग किया जाए और कितने लोगों के पासपोर्ट पे यूरोप का ठप्पा लगा है उनको काउंटिंग किया जाए तो पाँच लाख लोगों के बाद एक आदमी का नाम निकल के आता है जो आदमी यूरोप अचीवर्स होता है या यूरोप का ठप्पा जिसके पासपोर्ट में लगा होता है, पाँच लाख लोगों के बाद। सही है? तो पाँच लाख थोड़े थोड़े होते हैं, बहुत सारे लोगों के बाद अपना नाम। लेकिन इंद्रपाल सिंह बोलता है पाँच लाख को मत ढूंढो, इंद्रपाल सिंह के पास आओ, पासपोर्ट के एक एक नहीं कई बार ठप्पे लगे हुए हैं, पूरा भरा पड़ा है पासपोर्ट, सही है ना? तो ये सारा अपने खानदान का नाम रोशन करने का मौका मिलता है। तो दोस्तों मेरी जिंदगी में बहुत बड़ा बदलाव आया, टारगेट जीतने के से ही मेरी जिंदगी में कामयाबी आई। और मुझे याद है कि जब मैं ज्वाइनिंग हुआ था और ज्वाइनिंग होने के बाद हमारी कंपनी तीन महीने का टारगेट देती थी, लेकिन अपने को पता नहीं था कि तीन महीने का टारगेट होता है। हमने तो सोचा, हमें तो पता ही नहीं था कि टारगेट कितने महीने का होता है। मेरे सीनियर ने मेरे को एक बात बोली, इंद्रपाल जी कभी गोवा गए हो? मैं बोला सर नहीं। अगर गोवा नहीं गए हो और आपको गोवा जाने का मौका मिले तो कैसा रहेगा? मैं सर बहुत बढ़िया रहेगा। और बोला वो भी फ्री में। अरे मेरा फिर तो बहुत मजा और मजा आएगा। और फिर उन्होंने पूछा कि इंद्रपाल जी कभी फाइव स्टार होटल में रहे हो? <laughs> मैं कहा नहीं सर, अंदर तक भी नहीं गए कभी, अंदर घुसे भी नहीं कभी। और उस टाइम क्या है, गवर्नमेंट जॉब पंद्रह साल हो चुकी थी। मैंने पूछ, मेरे को पूछ रहे हैं कि कभी फाइव स्टार होटल में रहे हो, तो मैंने कभी सोचा भी नहीं था। मैंने बोला नहीं सर। तो बोला अगर ये दोनों मौके मिल जाएँ और थोड़ा सा काम करके पैसा कमा के जाने का मौका मिले तो कैसा रहेगा? <clears throat> मैंने बोला सर बहुत बढ़िया। तो मैंने सर कैसे होगा? तो उन्होंने बोला कंपनी की तरफ से टारगेट आया है, पूरा एक महीने का समय है, अगर आप इस महीने में इतने लोगों को लेफ्ट में इतने लोगों को राइट में अगर ज्वाइनिंग करते हैं तो पेयर के हिसाब से आपको करीब अठारह उन्नीस हजार रुपए की इनकम भी आएगी। अठारह उन्नीस हजार रुपए की इनकम भी आएगी, साथ साथ में आपको गोवा फ्री ऑफ कॉस्ट जाने का मौका मिलेगा और वहाँ पे फाइव स्टार रहने का मौका मिलेगा। आप विश्वास करना, ये बात सुन के मैं इतना एक्साइटेड हो गया था, इतना एक्साइटेड हो गया था। मैंने बोला जैसे यार मतलब सब कुछ यही है। मैंने बोला सर इसके लिए बताओ मुझे काम कैसे करना हुआ। तो मेरे अपलाइन ने मेरे को जिस तरीके से गाइड किया, मैंने उस तरीके से काम किया, मैं दिन रात काम किया। मैं फौजी आदमी था और मैं दिल्ली पोस्टेड था, हमारा फाइव डे वीक होता था वहां पे। तो हम फ्राइडे के दिन शाम को ड्यूटी करने के बाद पहले से ही तैयारी करके रखते थे कि घर आते ही बैग उठा के अपने गाँव में जाना है। गाँव में जाके रात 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 को गाँव में आते थे, अर्ली मॉर्निंग पहुँचते थे और मैं अपना मेंटर को साथ में लाता था, महावीर जी चौधरी साहब को मैं साथ में लेके आता था। और फिर हम अपने घर में आके नाश्ता करके स्कूटर उठा के पूरा दिन मेरे रिलेटिव कहाँ कहाँ पे हैं एक एक के पास जाके हमने वहाँ पे काम किया और पूरे एक महीने के अंदर अपना टारगेट अचीव करके दिखाया।
और जब वो टारगेट अचीव किया और हम गोवा गए गए तो थे खाली घूमने के चक्कर में, लेकिन वहाँ पे जाके जो विजन बना, बहुत सारे अचीवर्स मिले, वहाँ पे सब लोगों की बातचीत होने लगी और वहाँ पे सिस्टम में थोड़ा एक बार मीटिंग करके हमें सम्मानित किया गया, एजुकेशन मिली। तो मैं बोला, यार अब तो कुछ भी हो जाए, टारगेट जीतेंगे। तो दोस्तों, वही जो गोवा का टारगेट था, वो टारगेट जीतने की वजह से आज लाइफ ऐसी है। कभी सोचा भी नहीं था ऐसा होगा कभी। सही है? आज मेरी लाइफ ऐसी है। आज मैं विदेश में, ये थाईलैंड की फ़ोटो है सारी, ये अपनी टीम के साथ में थाईलैंड में, ये ज़िंदा शेर के साथ में फ़ोटो खिंचवाते हुए। सही है? ऊपर देख रहे हो, बीच पे हम, मैं, Nihal Singh, ये सब लोग, है ना, वॉलीबॉल खेल रहे थे बीच पे। क्या लाइफ है, क्या लाइफ स्टाइल है, सही है ना? ये बोट के अंदर बैठे हुए। हम पहले जब होते थे तो देखते थे कि फ़िल्मों में हीरो हीरोइन इन चीज़ों पे, फोटो पे, इन चीज़ों पे एंजॉय करते थे, इस तरीके के बीच पे उनके फ़ोटो होते थे और हमारे तो सोच भी नहीं होती थी कि हमारी लाइफ भी ऐसी होगी। और मुझे पता है कि अगर हम SafeShop में नहीं होते तो ये वाली लाइफ तो नहीं होती। हम अपनी मर्ज़ी से नहीं जाते, क्योंकि मेरे परिवार में मेरा बड़ा भाई साहब भी है, उन्होंने कभी सोचा भी नहीं कि यार हम थाईलैंड घूम के आ जाएँ, लेकिन हम इस सिस्टम की वजह से हम वहाँ पे भी गए और इस तरीके के सारे एंजॉय लिए। देखो मेरे लीडर मेरे साथ में है, निहाल जी हमारे साथ में है, बीच पे घूम रहे थे, सही है, और बहुत सारे लीडर हमारे साथ में है, बलराम जी हमारे साथ में है, है ना, बलराम जी की टीम में बहुत सारे लोग हमारे साथ में, इम्फाल वाली टीम हमारे साथ में। मतलब टारगेट अचीव करने से ज़िंदगी के सारे मज़े, सही है। ये हमारी यूरोप की फोटोज, हम यूरोप गए और ये यूरोप की फ़ोटो है, ये मेरे पूरे डायमंड, शमशेर जी अपनी मैडम के साथ में, है ना, और शमशेर जी बड़े लकी हैं, एक बार नहीं दो दो बार यूरोप जाने का मौका मिला अपनी वाइफ के साथ में, है ना। और इधर से हमारे निहाल जी हमारे साथ में हैं, आशीष जी है, और बाकी यहाँ पे आशीष पुथाल जी हैं, और हमारे डायमंड प्रशांत सतपति जी हमारे साथ में हैं। हम अपने डायमंडों के साथ और विदेश में यूरोप में घूम के आए। ये एक बड़ी प्राउड की बात यार, वहाँ की लाइफ ही कुछ और रहती। जब हम कहीं पे काम करने जाएँ और हम विदेश भी जाएँ और काम करने जाएँ, वो एक लाइफ अलग होती है, लेकिन हम इंजॉय करने के लिए विदेश में जाएँ, वो लाइफ ही कुछ और होती है। और अपने डायमंडों के साथ, अपनी टीम के साथ जाएँ, इसका तो मजा ही कुछ और है, है ना। मेरा दिल कर रहा है आज ही मौका मिले और फिर से हम अपना बैग उठाएँ और इस जगह पे फिर से एंजॉय करके आए।
यस
रियली में अपना बचपन याद आ जाता है। देखो हम कैसे टाइगर के ऊपर बैठे हैं। टाइगर, टाइगर पे कौन बैठता है? टाइगर लोग ही तो बैठते हैं टाइगरों पे, सही है। ये मेरे दोनों बब्बर शेर देखो मेरे पीछे बैठे हुए हैं, है ना। ये जिंदगी के सारे मजे टारगेट जीतने से आते हैं। कैसे आते हैं?
टारगेट जीतने से।
टारगेट जीतने से। कई लोगों के तो मुँह में पानी आ रहा होगा, बोला सर इस बार हमें भी छोड़ दो, अभी काम करने दो, और इस बार टारगेट जीत के ये वाली फोटो हमने नहीं खिंचवा के दिखाई तो बताना, है ना। इस तरीके के महागुरु जी नरसिंह अग्रवाल जी के साथ में इस तरीके से फोटो खिंचवाने का मौका मिला।
और दोस्तों जैसे टारगेट जीते तो आप देख पा रहे हो कि मेरे जो छोटे मोटे अचीवमेंट्स निकले मेरे लिए तो बहुत बड़े हैं, किसी के लिए कुछ कम हो सकता है क्योंकि हर आदमी की अपनी अपनी लाइफ होती है, हर आदमी की अपने अपने अपनी हैसियत होती है। लेकिन जहाँ मेरी हैसियत थी, मैं एक फौजी आदमी था और हम ले पाते तो क्या ले पाते, बड़ी सोच होती तो आल्टो ले पाते, लेकिन कहाँ से? इससे सबसे पहले मैंने गोवा का टारगेट जीता, उसके बाद थाईलैंड जीता, गोवा जीता, उसके बाद मैंने लैपटॉप जीता। मैंने सेकंड टारगेट था कंपनी का आया था लैपटॉप का, मैंने लैपटॉप जीता, उसके बाद मैंने थाईलैंड जीता, उसके बाद यूरोप जीता। और ये टारगेट अचीव करने से पहले आल्टो कार लिया, आल्टो के बाद एक साल के बाद मैंने इंडिगो सीएस कार परचेजिंग कर, ठीक है। इंडिगो से हम काम कर रहे थे और तब तक डस्टर कार मार्केट में आ गई तो हमने डस्टर कार परचेजिंग कर लिया, ठीक है। अदरवाइज अगर मैं जॉब में तो पहले थे ही नहीं ना, जब हमारी पंद्रह साल जॉब थी तो हमारे पास एक भी कार नहीं थी ना। अगले करीब सात साल के सफर में, ज्वाइनिंग करने के अगले सात साल के अंदर मैं तीन कारें परचेजिंग कर चुका था यहाँ से। ये डस्टर कार हमारी सोच से बाहर थी, हम सोच भी नहीं सकते थे उस टाइम की बारह साढ़े बारह लाख की कार हम भी ले लेंगे, हमारी तो सोच ही नहीं बनती। लेकिन ये कैसे हुआ? ये टारगेट जीतने से, टारगेट जीतने से बड़ी इनकम आई, टारगेट जीतने से फास्ट इनकम आई, तो वो इनकम की वजह से हम ये सारे काम कर पाए। और दो बड़ी प्राउड की बात है, आज मैं जिस घर में बैठा हूं या फिर मैं आप पिक्चर देख पा रहे हैं, ये घर मैं सात साल किराए में रहा। इस घर में सात साल किराए पे रहने के बाद इसी घर को परचेजिंग करने का मौका मिला, ये मेरे लिए सबसे बड़ी बात सही है। हम सात साल जिस घर में किराए पे रहते हैं, है ना, मालिक कोई और था, हम किराएदार थे, लेकिन किस्मत कि एक दिन ऐसा हुआ कि उस मालिक ने मेरे को बोला कि मैं घर घर सेल करने वाला हूं। और अच्छा था कि उस दिन शमशेर जी भी मेरे साथ में थे, मेरी वाइफ, हम लोगों ने वो शाम को बोल के गए, रात को बोल के गए करीब सात आठ बजे कि हम घर बेच रहे हैं। उससे पहले हमें पता नहीं, हमारी कोई सोच नहीं, कोई प्लानिंग नहीं ऐसी। देखो टारगेट जीतने की वजह से कैसे कैसे जिंदगी बदलाव आता है। भाई साहब रात को सात आठ बजे बोल के चले गई, मैं मकान बेच रहा हूं, मैंने कुछ लोगों को बोला है और कुछ लोग मकान देखने कल के दिन आएंगे और आपसे रिक्वेस्ट है आप मकान दिखवा देना, मैं ड्यूटी जाऊंगा। वो इतनी बात बोल के चले गए और हमें रात को नींद नहीं आई। अच्छा हुआ कि हमने पूछ लिया कि कितने पैसे में बेचना है, और जैसी बात हुई तो रात को हमने चर्चा की और रात को ही डिसीजन ले लिया दस बजे तक कि इस मकान को हम परचेजिंग करेंगे। अदरवाइज स्कूटर नहीं बदली गई, पंद्रह साल चेतक स्कूटर नहीं बदली गई। घरवाली के साथ कई बार झगड़े हुए थे कि खटारा को कब बदलोगे, ऐसे से बोलती थी।
क्योंकि चेतक स्कूटर क्या होता था, भाई प्रॉब्लम उसकी एक ही थी, जहाँ भीड़ में जाएगी पक्का बंद होगी, मैं कल्ला हूँगा तो हो ना हो, मैडम के साथ जाऊँगा पक्का बंद हो जाएगी। और उसकी एक आदत थी वाली, उतारो सबको, टेढ़ा करो, सीधा करो, तब किक मारो। तो जब मार्केट में मैडम को उतारोगे, बच्चों को उतारोगे, तो घर में आके गर्मा गर्मी होगी नहीं होगी? तो ऐसा चल रहा था।
Yes.
हम चेतक नहीं बदल पाए, लेकिन इतना महँगा घर सिर्फ कितने घंटे में, दो से ढाई घंटे के अंदर हमारा डिसीजन हो गया कि इस घर को कल हम बुला के और हम ही परचेजिंग करें। और अगले दिन आके बुलाया हमने सुबह, और सेम डे उनको पहले से पैसा ला के रखा कि जितना बोल रहा है अगर उतना भी एक रुपये भी कम नहीं होगा तब भी उसको परचेजिंग करेंगे। और हमने पैसा पहले से घर में कुछ ला के रखा और ला आते ही उसके सामने बैठ के बात किया कि भाई साहब कुछ कम कर लो, ये कर लो, वो कर लो। उसने बोला नहीं जी, मैंने नाप तोल के बताया, हमने पैसे उठाए उसके आगे रख दिए, ये लो जी हमारा बयाना हो गया, हम एक दो महीने का टाइम दो, हम इसकी रजिस्ट्री करवाते। अरे एक आदमी चेतक नहीं बदल पा रहा और आज करोड़ों के घर को मतलब यूँ कि चल यार ले लेते हैं। किसकी वजह से? सिस्टम और टारगेट की वजह से। अगर हमने टारगेट नहीं जीते होते तो इतनी फास्ट हमें अचीवमेंट नहीं मिले होते। तो दोस्तों ये मेरे लिए प्राउड वाली बात है, ये खानदान का नाम रोशन करने वाली बातें हैं। चाहते हैं आप भी?
यस।
और बात करते हैं कैपिंग की, है ना, दो लाख की कैपिंग आ जाए, है ना, हम बार बार स्लाइड में दिखाते हैं कि दो लाख की कैपिंग है।
Yes yes.
अब देखो आपके सामने है दो लाख की कैपिंग, यहाँ पे दो लाख की बजाय दो लाख अड़तालीस हजार दो सौ दस रुपए की कैपिंग भी आई। इसके बाद आगे टारगेट की बात करेंगे तो दोस्तों आपका एक ही काम है, अगर इसको प्लानिंग में लाना है तो एक ही काम है, आपको टारगेट जीतना है। टारगेट कौन सा जीतना है? जब भी मैं किससे बात बोलूँगा तो बोलते हैं हम यूरोप जीतेंगे। आप यूरोप पक्का जीतेंगे, लेकिन कब जीतेंगे? अगर आप पहले गोवा का टारगेट फाइंड कर लेंगे। और गोवा का टारगेट जीतने से पहले आपको क्या करना है, अपना अंबल पर्पल जो है वो टारगेट क्वालिफाइड कर लेना है। टारगेट के लिए आपको पांच बीबी दस बीबी जो भी चाहिए उसके लिए आपने इसके लिए आपको अंबर पर्पल इसको क्वालिफाइड करना है। और सबसे पहला आपने दस दिन का, पंद्रह दिन का, बीस दिन का टारगेट लगाना है कि इतने दिन के अंदर मैं पहले गोवा टारगेट अचीव करूँगा। अगर आपने उस डेट के अंदर गोवा टारगेट अचीव कर लिया तो आगे का प्लानिंग आप अपने आप कर लेंगे, आपका थाई यूरोप भी हो जाएगा। और अगर आप यूरोप के बोलेंगे और थाईलैंड का प्लानिंग ही नहीं करेंगे तो फिर कैसे होगा? गोवा आपने जीता ही नहीं तो आप यूरोप कैसे जीतेंगे? पहले पहले आपका कदम पहले स्टेप पे तो जाएगा, एकदम से तो चौथे स्टेप पे नहीं जाएगा ना।
Yes sir. जी।
हम गाड़ी में चार गियर होते हैं, हमारी गाड़ी में चार गियर होते हैं, और हम कौन सी गियर में चलना चाहते हैं? फोर्थ गियर में चलना चाहते हैं, टॉप पे चलना चाहते हैं। लेकिन पहला गियर ही ना लगाए चौथा में पहुँच सकते हैं? चौथे में गाड़ी उठाएगी नहीं। लेकिन पहला गियर लगाएँगे, दूसरा लगाएँगे, तीसरा लगाएँगे, चौथा लगाएँगे, गाड़ी बिल्कुल फर्स्ट क्लास रनवे पे जाएगी। तो इसलिए आपको पहला गियर आपका क्या है? गोवा टारगेट। तो गोवा का प्लानिंग करें और गोवा टारगेट आप जल्दी से बैठ के अपना फाइनल कर दें, है ना, और माइंडसेट कर लें अपना।
टारगेट जीतने का माइंड सेट कर लें कि मेरे को जीतना ही जीतना है, है ना। और इसके बाद आपको खुद पे भरोसा होना चाहिए। खुद पे भरोसा है?
यस
यस
टारगेट जीतने का खुद पे भरोसा है,
एकदम।
यस सर
है ना। और हमेशा बड़ा सोचना है, हमेशा बड़ा सोचना है। जैसे एक बार क्या हुआ कि एक दो फौजी छुट्टी आए, आए हुए थे और पेंशन आने वाले थे, तो उन्होंने सोचा कि यार अब हम घर जाके क्या करेंगे। बोला ऐसा है कि अगर हमारे पास गन होगी ना तो हम सिक्योरिटी कर लेंगे कहीं ना कहीं। बोला ठीक है, हम गन का डिमांड करते हैं, फौज से आते समय गन मिल जाएगी। तो एक, एक फौजी ने एप्लीकेशन लिखा कि मैं पेंशन जा रहा हूं, मैं रिटायर हो रहा हूं, मुझे गन चाहिए। तो उसने एप्लीकेशन दे दी। और दूसरा फौजी था, उसने क्या बोला, बोला मैं रिटायर होने जा रहा हूं, मुझे एक तोप दे दो। तो पहले वाला बोलता है यार तू पागल है, हमें गन चाहिए, तोप की डिमांड कर रहा है, तोप कौन देता है? बोला तेरे को पता है भाई, हम पहले छुट्टी मांगते दो महीने की, तो हमारा हवलदार बोलता था, बोला दो महीने की बाद में जाएगा तो एक महीने की जाएगा, तो वो काट के आधा कर देता था, एक महीना कर देता था। और दूसरा बोला आगे हमारे कमांड सूबेदार के पास जाएगी तो वो क्या करता था, बोला अभी बंदे कम है, इसको पंद्रह दिन की छुट्टी भेजो, ठीक है। और उसके बाद हमारे अफसर के पास जाएगी तो वो बोलेगा अभी तो कल साहब आप बोल रहे थे बंदे कम है और इसको छुट्टी क्यों भेज रहे हो, इसको ऐसा करो दस दिन की छुट्टी भेज दो। तो बोला कट कट के तो छुट्टी मिलती थी भाई, दो महीने की मांगते थे दस दिन की मिलती थी, और यहाँ पे कैसे मिल जाएगी तेरे को, गन मांगने से गन मिल जाएगी क्या? बोला मैंने तोप मांगी है, मैंने तोप मांगी है ना, तो मुझे तोप नहीं काटेगा, हमारा सीएचएम काट देगा ना, तो क्या हो जाएगा, कम से कम एलएमजी भी तो आ जाएगा, चलो इसको एलएमजी देखो भेजो। और आगे जाएगी तो बोले इसको एलएमजी क्या करनी है, इसको एसएलआर दे दो। और बोला एसएलआर आगे जाएगी एप्लीकेशन तो बोलेगा ये एसएलआर क्या करेगा ये, इसको एक गन दो। तो बोला मेरे को गन मिल जाएगी। टारगेट क्या इसका लगाया, तोप का, तोप का लगाया तो गन तो मिल जाएगी। लेकिन अगर हमने टारगेट ही गन का लगाया तो बोला अभी तेरा कटते कटते डंडा आएगा तेरे हाथ में, है ना। तो अगर हमने टारगेट बड़ा लगाया हुआ है, बाई चांस हमारा यूरोप नहीं भी हो पाया है तो कम से कम दुबई तो होगा, और दुबई नहीं हुआ तो थाईलैंड तो होगा, और कुछ भी ना होगा तो टारगेट लिस्ट में गोवा की लिस्ट में नाम तो आएगा।
यस
ये तभी होगा अगर हमारी सोच बड़ी है, हमारा टारगेट बड़ा है, सही है।
यस सर
और यहाँ पे क्या लिखा है देखो, बड़ी जबरदस्त बात लिखी है, अगर भरोसा खुदा पर है तो जो लिखा है तकदीर में वही पाओगे। अगर भरोसा किस पे है? खुदा पे, है ना। और मगर भरोसा अगर खुद पर है, खुद पे भरोसा है, तो खुदा भी वही लिखेगा जो आप चाहोगे, सही है ना।
जो आप क्या बात सर, बहुत बढ़िया सर।
तो क्या चाहते हो, खुद के सपने ड्रीम पूरे करने हैं या जो किस्मत में लिखा वही पाना? अगर खुद के सपने है तो खुद पे भरोसा रखो।
खुद के।
अगर दुनिया में इस बिजनेस में, इस कंपनी में यही काम करके कोई दूसरा टारगेट जीत सकता है तो आप भी जीत सकते हैं। इसके ऊपर आपको भरोसा होना चाहिए, ठीक है।
तो आगे क्या है, आपका फोकस होना चाहिए, है ना? हमेशा एक ही जगह फोकस होना चाहिए। अगर आप वीकली बात करेंगे तो अभी फोकस वही होना चाहिए, डेली बात करेंगे, है ना, एवरी हर घंटे बात करेंगे, हर मिनट बात करेंगे, हर सेकंड बात करेंगे, एक ही चीज पे बात करेंगे, वो क्या है? हमारा टारगेट।
टारगेट।
हमारा फोकस हर दम अपने टारगेट पे रहेगा। तो टारगेट पे रहेगा तो टारगेट जीत सकते हैं।
यस।
यस।
99% आपका फोकस आपके टारगेट पे होगा, आप आपका टारगेट जीतेंगे और बेसिक का झंडा गाड़ देगा टारगेट का झंडा।
टारगेट झंडा।
तो टारगेट का झंडा गाड़ना है तो बस बेसिक करना है। बेसिक हमारा क्या है, ये फाइव बेसिक हैं जिनको बहुत मतलब आप पहले से भी कर रहे हो, है ना, और अभी और ध्यान से करना है। सबसे पहले हमारे बेसिक में लिस्ट आती है, लिस्ट मजबूत बनानी है, इन्विटेशन करना है, शो the plan करना है, फॉलोअप करना है और क्लोजिंग करना है। अगर ये पाँचों चीजों पे हम ध्यान देंगे तो बहुत बड़ा काम होने वाला है दोस्त। यही पाँच चीजें काम करके आप अपने टारगेट को अचीव कर सकते हैं, है ना। और अगर आप क्यूएससी पे ध्यान देंगे तो क्यूएससी ध्यान देने से कितनी फास्ट आपकी टीम ग्रो कर देगी आप देखिए, है ना। आपके पास सात दिन का टाइम होता है और एटी ट्वेंटी के हिसाब से अगर हम पाँच प्लान भी रोज के दिखाते हैं तो एटी ट्वेंटी के हिसाब से हमारी सात डीडी निकल जाती है, सही है, सात डीडी निकलती है। और अगर हम क्यूएससी बनाने लगे, उनमें से हम क्यूसी बनाने लगे तो देखो कैसा होता है। पहले वीक में आपने आ, काम किया, पैंतीस प्लान दिखाए, आपकी सात डीडी निकली। और जो पैंतीस सात डीडी निकली उनमें से अगर आपने दो क्यूएससी भी निकाल दिए, सिर्फ दो क्यूएससी भी निकाल दिए तो छह डीडी नहीं आ गई, मतलब छह लोग नए ज्वाइनिंग हो गए। छह प्लस सात पहले थे, तेरह लोगों की टीम हो जाती है आपकी। और नेक्स्ट वीक में अगर जो तेरह लोग हैं उनमें से अगर आपने तीन भी क्यूएससी निकाल दिए, क्योंकि टीम भी तो बढ़ गई है, अब टीम भी काम कर रही है, आप भी काम कर रहे हैं, और आपने अगर तीन क्यूएससी भी निकाले तो नौ लोगों की नई टीम बनती है। तेरह लोग पहले से हैं, तेरह नौ बाईस, बाईस की टीम बन जाती है। और चौथे वीक में जो बाईस लोग हैं वो सारे लोग मिलके जो नए नौ लोग आए हैं उनका प्लानिंग करवा दें, मात्र चार क्यूएससी भी निकाल दें तो बारह डीडी नहीं आती हैं, बाईस प्लस बारह चौंतीस लोगों की टीम आपकी यूँ बन जाती है चौथे वीक में। और पाँचवें वीक में देखिए आप, ये जो चार, ये जो बारह लोग आए हैं, इन सब लोग ऊपर वाले सीनियर चौंतीस लोग साथ में हैं, है ना, और ये बाईस लोग साथ में हैं। बारह लोगों में से अगर पाँच क्यूएससी भी निकाल दिए, पाँच क्यूएससी भी निकाल दिए तो पंद्रह डीडी नहीं निकलेंगी, पंद्रह लोग नहीं आ जाएँगे। चौंतीस पहले थे और पंद्रह और आगे। पाँचवें हफ्ते में कितना आ गया? फोर्टी नाइन लोगों की टीम मात्र पाँच हफ्ते, पाँच हफ्ते के अंदर, मतलब एक महीना या सवा महीने के अंदर अंदर आप फोर्टी नाइन लोगों की टीम बना लेते हो।
फोर्टी।
कोई मुश्किल? बहुत आसान है, बस सिर्फ सिस्टम को अपने सिस्टम की जिम्मेदारी लेके काम करने की जरूरत है, अपना टारगेट लगा के काम करने की जरूरत बहुत आसान है। मैं बोलता हूं अमीर बनने का शॉर्टकट तरीका है सिर्फ शॉप, सही है। और अपने एमसीआर में काम करें, है ना, मेंटरिंग, काउंसलिंग और अपना प्रोस्पेक्टिंग।
है ना? रिपोर्टिंग, आप रिपोर्टिंग, ये एमसीआर में आप काम करते हैं तो बहुत तेजी से आपका काम होता है दोस्तों। ये बहुत अभी आ, ऐसा पल चल रहा है जो हमारे एक्साइटमेंट के लिए भी और हमारे दिल की धड़कन भी बढ़ा रहा है, है ना। और इस बार जो लोग टारगेट अचीव करेंगे उनके बीच में है इस बार ट्रॉफी, ठीक है। ये विनर ट्रिप होने वाली है अक्टूबर में, अक्टूबर में विनर ट्रिप होने वाली है और ये ट्रॉफी उस टीम को मिलने वाली है जो टीम सबसे ज्यादा टारगेट अचीव करके लाएगी। इंद्रपाल सिंह शुरू से बचपन से स्पोर्ट्समैन रहा। हमें एक ही चीज है, एक ही चीज है कि हमेशा नंबर वन पे हम रहेंगे। और इंद्रपाल सिंह के साथ में इंद्रपाल सिंह का जो परिवार आपके साथ में है वो कैसा होगा? बोलते जैसा राजा चाहेगा वैसे ही तो टीम भी काम करेगी,
यस सर.
सही है। और शेरों के बारे में कौन रहता है? शेर रहते हैं, सही ना। तो मैं ऐसी फील कर रहा हूं कि इस बार जो ट्रॉफी है वो हमारी ही टीम जीतने वाली है। ये नंबर वन की ट्रॉफी, इस बार दो ट्रॉफी होंगी, ए और बी, दो टीमें होंगी और दोनों टीमें मेरे सामने बैठी हैं। यही वो दो टीमें हैं जो नंबर वन पे आने वाली है, नंबर टू पे आने वाली है, सही है। सारी तो नंबर वन पे नहीं आएंगी, लेकिन कोई ना कोई तो नंबर वन पे आएगी।
Yes
मुझे नंबर वन चाहिए ही चाहिए, सही है। ये चार टीमें भाग ले रही हैं। ए टीम में है शमशेर जी और शमशेर जी की पूरी टीम, बी में है हमारे निहाल जी और निहाल जी की टीम, और तीसरे में है, है मिस्टर वी के, बी के भगत, भगत जी उसकी टीम, और चौथी टीम में है आशीष राज। ये चार टीमें हैं, चार टीमें मिलके टारगेट की फाइट कर रहे हैं। चारों टीमें ट्रॉफी जीतने के लिए पूरा दम लगा के बैठी हुई है और दूसरों को कभी भी अपने से कमजोर नहीं समझना चाहिए, सही है। बस अपने आप को और मजबूत और मजबूत करना चाहिए। तो इस बार ट्रॉफी मैं आपसे एक ही चीज मांगता हूं, आप कितना अचीवमेंट लोगे क्या लोगे अपने को पता नहीं, लेकिन आप लोगों से मुझे एक ही चीज चाहिए और वो है नंबर वन और नंबर टू की ट्रॉफी। क्या आप ये सब दे सकते हैं?
Yes.
इस ट्रॉफी को जीतने के लिए क्या आप अपना हंड्रेड परसेंट दे सकते हैं?
yes Manoj एकदम बिल्कुल।
यस।
अगर आप अपना हंड्रेड परसेंट देंगे तो ट्रॉफी पक्का अपने पास में होगी।
यस यस यस
ये ट्रॉफी ब्लैंक से अभी लिखा हुआ है, इस पे नेम प्लेट नहीं है। मैं, मैं तो ये बोलूंगा कि अभी से इस पे नाम लिख दिए जाएं कि ये ट्रॉफी हमारी ही होगी, ये ट्रॉफी हमारी ही टीम में आने वाली है, सही है। तो कितने लोग ऐसे हैं जो बोलते हैं कि सर इस ट्रॉफी को जीतने के लिए जो मेरा योगदान है, मेरा अपना सेल्फ का, कि मैं अपना टारगेट तो अचीव करके दिखाऊंगा आपको,
Yes sir.
है ना। आप अपनी जिम्मेदारी लेना, आप अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना कि जो मेरा इस ट्रॉफी को जीतने के लिए मेरा दम लगना है मैं अपना लगाऊंगा और मैं आपको अपनी तरफ से एक पॉइंट जरूर दूंगा। ये मेरा नाम है और मेरे नाम के आगे जो टारगेट मिला है मैं उसको अचीव करके दिखाऊंगा।
सही है? और ये टारगेट जीतने से ही सब कुछ होने वाला है है ना? और thank you very much आप आज समय तो मुझे कम लेना था, लेकिन जब मैं थोड़ा गर्म हो जाता हूँ तो फिर ठंडा करना थोड़ा मुश्किल होता है, था नहीं कोई साथ में ठंडा करने वाला, है ना? और इतना समय हमने लिया और मैं उम्मीद करूँगा कि आज जो भी हमने बातें की हैं और आपने मेरे टारगेट अचीव करने से मेरे को क्या क्या फ़ायदे हुए हैं, मैंने वो भी शेयर किए और आगे टारगेट जीतने के लिए और ट्रॉफी जीतने के लिए आपका सहयोग मुझे चाहिए। बस अभी आपका साथ मिल जाए और आपका जोश जुनून मैं देख रहा हूँ, हमारी टीम इंडिया की नंबर वन टीम है। हमारे लीडर दुनिया से हटके हैं, एकदम जोशीले हैं, दमदार हैं। और मैं उम्मीद करूँगा कि हमारी टीम में जो लीडर काम कर रहे हैं, वो इस ट्रॉफी को जीतने के लिए इस बार हंड्रेड परसेंट दम लगाएँगे, अपना भी नाम रोशन करेंगे, खानदान का नाम रोशन करेंगे और इंद्रपाल सिंह का नाम भी रोशन करेंगे। तो thank you very much thank you Shamsher ji thank you Nihal ji. आप लोगों ने मुझे आज समय दिया था और टीम से मिलवाने का और बहुत सारे लोगों।